नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। इस टाइम आप सभी बिग बॉस ओटीटी देख रहे होंगे, जो कि चर्चा में काफी चल रहा है, चर्चा में और अन्य विषयों की वजह से भी चल रहा है। तो इसी को देखते हुए एक शिवसेना की जो एमएलए हैं उन्होंने बोला है कि वो मानसून सत्र जो संसद का आएगा वहां पर ये प्रस्ताव पारित करेंगी कि जो इस तरीके से बिग बॉस ओटीटी टाइप से जो प्लेटफॉर्म पर ओटीटी प्लेटफॉर्म पर चीजें चल रही हैं, अश्लीलता जो परसों परसी जा रही है उसको समाप्त करना है। फाइनली उन्होंने बोला है कि ओटीटी जो प्लेटफॉर्म है वहां पर ये जो बिग बॉस चलता है उस पर बैन लगाया जाना चाहिए। तो इसको लेकर के वो संसद में प्रस्ताव पारित करने वाली है, कब? मानसून सत्र में। तो ये अभी देखने वाली बात रहेगी कि कैसे और इस पर क्या रिएक्शन लिया जाता है। साथ ही उन्होंने बोला है कि जल्द से जल्द जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं इनको रेगुलेट किया जाए और इन पर जो एक्टिविटीज हो रही हैं उनको सरकार पर्सनली देखे, क्योंकि इससे समाज पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ रहा है। बाकी आपकी इसकी क्या राय है मुझे जरूर बताइएगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों को पसंद है, बहुत सारे लोगों को शायद नहीं पसंद होगा। ठीक है, तो आप इस केस पर क्या कहना चाहते हैं मुझे अवश्य बताएं कमेंट में, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। फिर हमें समझने में यह आसानी हो जाती है कि वाकई हम किस मुख्य धारा में या फिर किस सामाजिक जो धारा है जहां पर सोच है उसमें हम जी रहे हैं। ठीक है, आगे देख लेते हैं। शिवसेना एमएलए ने बिग बॉस OTT3 के खिलाफ अश्लीलता फैलाने पर कार्रवाई की मांग की है और कहा है कि यहां पर सारी हदें पार की जा रही हैं। देख लेते हैं चर्चा में क्यों है। शिवसेना सचिव और प्रवक्ता विधायक मनीषा कायंदे, इनका नाम क्या है? ये है मनीषा कायंदे। इन्होंने मुंबई पुलिस कमिश्नर विवेक फनसालकर से बिग बॉस OTT3 के खिलाफ तत्काल कार्रवाई की गुजारिश की है कि इस पर आप तत्काल कार्रवाई करिए। यहाँ पर इसको लेकर के एएनआई ने एक पोस्ट भी शेयर किया और इस पोस्ट में उन्होंने लिखा है कि ये जो एमएलए हैं इन्होंने कहा है कि जो बिग बॉस शो हमारा चल रहा है उस बिग बॉस शो में पूरी तरीके से अश्लीलता को परोसा जा रहा है, समाज में उसको दिखाया जा रहा है, जो कि हमारे यूथ के लिए और साथ ही साथ ओटीटी जो प्लेटफॉर्म्स हैं इनको भी रेगुलेट किया जाए, क्योंकि ये भी हमारे यूथ के लिए अच्छे नहीं हैं। तो इनको पूरी तरीके से कानूनी कार्रवाई के तौर पर इन पर एक्शन लिया जाए और बिग बॉस को बंद कर दिया जाए। चलिए आगे देख लेते हैं। शिवसेना विधायक मनीषा संसद ने कुछ मुद्दे उठाए और उस मुद्दे पर क्या कहा है। मनीषा ने यह भी कहा कि हम केंद्र में सूचना और प्रसारण मंत्री के पास जाएंगे और हम उनसे संसद में इसी मानसून सेशन में ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कानून लाने का अनुरोध करेंगे कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को लेकर के कानून लागू कर दिया जाए जल्द से जल्द। हम उनसे एक्टर्स और शो के सीईओ को भी गिरफ्तार करने के लिए कहेंगे, क्योंकि वही क्या कर रहे हैं, इसको स्पॉन्सर कर रहे हैं, वो इस तरीके की चीजों को बढ़ावा दे रहे हैं। अभी देखिए आपके कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे Hotstar, Disney, Netflix, Zee five, Prime Video, Voot, Jio Cinema और उल्लू। इस तरीके के आपके ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आपको जो वेब सीरीज हैं या फिर इस तरीके के जो रियलिटी शोज हैं वो आते हैं और आप लोग देखते भी हैं, लेकिन इनमें कई ऐसे हो जाते हैं जो समाज में एक अन्य तरीके का क्राइटेरिया बना रहे हैं या अन्य तरीके की मानसिकता को पैदा कर रहे हैं। Bigg Boss OTT में आपने इस बार ये भी देखा कि पॉलीगैमी को बढ़ावा दिया जा रहा है। पॉलीगैमी स्पेशली ये होता है कि एक पति हो और उसकी दो पत्नी हो, बहुविवाह स्पेशली पॉलीगैमी। इसको हम समाज में इतना ज़्यादा नॉर्मलाइज कर रहे हैं क्योंकि हर इंसान सोच रहा है कि अब हम क्या है दो शादियां करें, जबकि हमारे हिंदू विवाह अधिनियम के तहत तो ये वैध नहीं है, लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ में ये फिर कॉमन बात है। तो यहीं पर यह बात कही जा रही है कि जिस तरीके से यूथ देख रहा है वो आगे उन्हीं चीज़ों को सीखेगा, इसलिए हमें अभी इस पर लगाम लगाने की ज़रूरत है। अब आगे देख लेते हैं संबंधित इसको ओटीटी प्लेटफॉर्म को विनियमित करने के लिए अभी संबंधित कानून क्या है भारत में। गौरतलब है कि भारत में अब तक किसी भी ओवर द टॉप यानी कि ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए और उनको विनियमित करने के लिए कोई विशिष्ट कानून या नियम नहीं है, क्योंकि यह अन्य मनोरंजन के माध्यमों की तुलना में एक नया माध्यम है, इसलिए यहाँ पर हमारे पास कोई कानून नहीं है। टेलीविजन, प्रिंट और रेडियो के विपरीत जो कि सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों पर काम करते हैं, पालन करते हैं और विनियामक निकायों द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं। ठीक है कि हम टेलीविजन, प्रिंट, रेडियो इन पर तो हमारा है, हम कि इस पर कानून भी है, इस पर क्या प्रसारित होगा ये हमें पता है, लेकिन वही ये जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है एक नए तरीके का प्लेटफॉर्म है, नए तरीके की चीजें हैं, तो इसके लिए अभी तक सरकार ने कोई कानून नहीं बनाए हैं। ठीक है, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कंटेंट को लेकर के कोई भी नियम या कानून नहीं है और इसे किसी नियामक या निकाय द्वारा नियंत्रित नहीं किया जाता है। भारत में press council press council of India, the print media को, न्यूज ब्रॉडकास्ट एसोसिएशन द्वारा समाचार चैनलों को और भारतीय विज्ञापन मानक परिषद यानी कि एएससीआई द्वारा भारतीय विज्ञापन उद्योग को नियंत्रित किया जा रहा है। साथ ही ये संगठन इन उद्योगों का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। तो यानी इन सब के लिए हैं कि हाँ, ये किसको किसको करेंगे। जैसे प्रिंट मीडिया को कौन करेगा, press council of India regulate करता है। न्यूज ब्रॉडकास्ट को कौन करता है, जो न्यूज ब्रॉडकास्ट है वो हमारे समाचार चैनलों को रेगुलेट कर रहा है, लेकिन बाकियों के लिए यहाँ पर चीजें मौजूद अभी नहीं है। आगे देखते हैं, यद्यपि ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म को लेकर के भारत में कोई नियम कानून नहीं है, किंतु सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा 79 इन वीडियो की स्ट्रीमिंग सेवा प्रदाताओं पर लागू होती है। अधिनियम की धारा 79 कुछ मामलों में मध्यस्थों के उत्तरदायित्व में भी छूट देती है। साथ ही साथ यहाँ पे कहा गया है कि मध्यस्थ उनके द्वारा उपलब्ध कराए गए किसी भी तीसरे पक्ष की जानकारी, डेटा या संचार के लिए उत्तरदायी नहीं होंगे। हम सिर्फ रेगुलेट करें यहाँ पर कुछ सेक्शन के द्वारा, यहाँ पर जो सूचना प्रौद्योगिकी आईटी, आप जानते हो आईटी की जो धारा होती है 2000, इसके तहत हम सिर्फ क्या कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा रेगुलेट कर सकते हैं। बाकी अभी नियम कायदे कानून हम लेकर के नहीं आए हैं, लेकिन अब इसके विनियमन की आवश्यकता हमें बहुत ज्यादा लग रही है। अब अगर हम इसका विनियमन करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, चलिए देख लेते हैं। एक अनुमान के अनुसार मार्च 2019 के अंत तक भारत का जो ऑनलाइन वीडियो स्ट्रीमिंग उद्योग है उसका मूल्य तकरीबन 500 करोड़ रुपए था। ये बात कही है 2019 तक की, अभी 24 का तो कोई डेटा ही नहीं है, तीस, तेईस का भी नहीं है, जो कि वर्ष 2025 के अंत तक बताया जा रहा है कि 4000 करोड़ का हो जाएगा। सोच रहे हो आप, 4000 करोड़ का ये पूरा मार्केट होने वाला है। वर्ष 2019 तक जो है वो भारत में 17 करोड़ ओटीटी प्लेटफॉर्म उपयोगकर्ता थे, जो 2019 तक इसको उपयोग कर रहे थे, देख रहे थे, यानी कि आपका अमेजॉन चला रहे थे, नेटफ्लिक्स चला रहे थे। लेकिन और जैसे जैसे भारत में मोबाइल और इंटरनेट उपयोगकर्ता की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, ओटीटी प्लेटफॉर्म के जो उपयोगकर्ता हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। ऐसे में इतनी बड़ी संख्या में जो उपयोगकर्ता है इनको कंटेंट प्रदान किया जा रहा है, उसे विनियमित किया जाना अभी आवश्यक हो गया है। वर्ष 2019 के बाद से सर्वोच्च न्यायालय और देश के अलग-अलग जो उच्च न्यायालय हैं वो इस पर बात कर रहे हैं। इसमें मौजूदा कंटेंट को लेकर के कई बार कार्रवाइयां भी की गई हैं, मामले भी दर्ज किए गए हैं और इस तरह सरकार का यह कदम ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर मौजूद आपत्तिजनक कंटेंट को नियंत्रित करने की दिशा में एक सही कदम हो सकता है कि आप IT sectors के तहत ही इसको क्या करिए, रेगुलेट करिए। तो यहाँ पर रेगुलेट अब जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा कि कुछ नए कानून और नए जो कायदे नियम हैं वो आने वाले हैं इसमें ओटीटी प्लेटफॉर्म को लेकर के। तो अब शायद आपको जो बिग बॉस और इस तरीके के जो शोज आप देख रहे होंगे वो देखने को इन फ्यूचर नहीं मिलेंगे, ठीक है। और आपकी इस पर क्या राय है मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.